हेलो दोस्तो आज हम आपके लिए फिर एक बहुत बढ़या कोश्चन लेगर आए है जो UP Board 12 की क्लास में कहीं बार पुछे जाने वाला कोश्चन है और सबसे में बात है दोस्तो इसके अलावा ये हमारे NBS NEET है ना UPSC NET आप देख सकते हो और भी बहुत सारी प्रिक्साओं मे ये कोश्चन पूछा जाता है बहुत बढ़या टोपिक है यदि हम खासकर UP Board की बात करें तो दो मार्स का अक्सर ये कोश्चन पूछा जाता है इसके लावा CBSC Board में भी ये कोश्चन बहुत बार पूछा जाता है दोस्तो हम बात को सुरू करते हैं जैसे कि आप देख पा र को से लायक और दोनों होते हैं विलियन की अंदर जो उसकी सांधरता होती है इसकी क्यात करने का यह शको टोपिक नाम मौईला स्वेल फ्रैक्शन ही ठीक है तो फिसकी स्क्रीन के सामने लिगी होई है बहुत आसान है हमाटीमेशन के कोडिंगी इसका जो फॉर्मूला है वह आपको निकाल कर दिखाएंगे ठीक है इसके बारे में आपको पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखना चाहिए और हमें अमीद है कि वीडियो को पूरा देखने के बाद आपकी ठीक परकार से मौलन समझ में आ जाएगा और इसको देखने के बाद आप कभी भी इसको भूल नहीं पाओगे तो चलिए फिर इसकी डेफिनेशन शुरू करते हैं देखे जरा वीलियन में किसी विले या विलायक का मौल अंस ठीक है आप पहले से वीलियन के बारे में जान चुके हो विले और विलायक ठीक है विले किसे कहते हैं वीलियन में जिसकी मात्रा कम होती है यनिके वीलियन के अंदर जिस अव्यव की मात्रा कम होगी ठीक है आपको पहले भी बता गया है मालिया आपके पास सर्बत है सर्बत में जिस अव्यव की मात्रा सर्बत को बनाने के लिए आपने इसमें क्या मिक्स किया होगा मालिया आपने चीनी और नमक मिक्स किया होगा तो चीनी और चीनी और जो आपका नमक है वो क्या है या वो विले है तो जो आपका विलायक है, विलायक की मात्रा विल्यन के अंदर ज्यादा होती है, तो विल्यन में किसी विले या विलायक, ठीक है, का मोल अन्स, यहनिके जो उसका मोल फ्रेक्शन होता है, उस गटक के मोलो की संख्या, तथा विल्यन में उपस्टित दोनों के कुल मोलो की क्या कि अनुपात के बराबर होता है ठीक है माल लिजिए विलियन में किसी विलायक या विले आपने विले ले लिया आपने क्या लिया विले विले को आप थोड़े देर के लिए ए माल लिए ठीक है किसी विलियन में किसी विले या विलायक तो आपने क्या लिया विले ले लि परजायट करते हैं थोड़ा बड़ा एक्स लिख देंगे इसको बोलते हैं काई तो कई से परजायट करते हैं दोस्तों इसके बाद है हमारा विले ठीक है विले का लेलिए आपने का मौल अंस्पूस घटक में उपस्थित मोलों की संख्या मालीजिये विले के मोल है वह आपक दोनों से तो दोनों के कुल मॉलो की संक्या कुल मॉलो की संक्या मीस दोनों को जोड देंगे बाई सिंपल सी बात है आपके पास वीलियन है आपके पास क्या है वीलियन तो वीलियन कैसे बना होगा विलायक और विले दोनों को जोड़ कर बना होगा तो विलायक पलस विले ठीक है दोनों को जोड़ कर क्या बना था आपका वीलियन, तता वीलियन में पस्तित दोनों के कुल मोलोग संख्या का अनुपार, मान लीजिए आपका विलायक NB है, और विले क्या है, N A है, ठीक है, तो विलियन के लिए क्या जाएगा, N A प्लस N B, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, तो विले का मोलन्स क्या जाएगा आपक रख दोगे, ठीक है, विलियन के लिए दोनों हर बार ये सेम रहेगा, अगर आप इसको और भी स्टेंडर परिके से करना चाहते हो, तो देखिए, माना विलियन में, माना विलियन में, विले, ठीक है, A के मॉल, ठीक है, A के मॉल, N ने, वे B के मॉल, वे, विलायक के मॉल, ऐसे भी लिख सकते हैं, विलायक के मॉल, N भी है, तब, A का मॉल, N, A का मॉल, N, ठीक है, यहने के A मतलब, विले, विले का मॉल, N क्या जाएगा, आपका, definition के according, ठीक है, विले, आपका, अगर आपको विले का ज्याद करना हो, तो विले के मॉल आप उपर रखोगे, यह बात आप ज्यान रखिएगा, जिस गटक का आपको मॉल, N, ज्याद करना है, उसी के मॉल आपको उपर रखने है, यदि आप, विले का मॉल, N, ज्याद कर रह हो, तब आपको क्या रखना होगा उपर, विले के मॉल आपको उपर रखने होंगे, ठीक है, हमें उमीद है कि यह आपकी समझ में आ रहा होगा, एक बार फिर सुन लीजिए, जिसका हमें मॉल, N, ज्याद करना होता है, ठीक है, उसी के मॉलों का जो मान होता है, वो उपर र तो है एन ने वही हमने कहां रखा ओपर रखा ठीक है डेफिनेसिंग के अकोर्डिंग तो क्या हो जाएगा नीचे एन एप्लस एन बी बाई विलेन में पस्तित दोनों के जो कुल मॉल हो तो एन एप्लस एन भी वे ना तो क्या हो जाएगा विलेका मॉलन्स इसकल टो एन एप्लस एन भी ठीक है इसी के साथ से जदी आपको क्या हो विलायक का हो विलायक का मॉलन्स विलायक मतलब भी का मॉलन्स ठीक है इसको भी आपका ही कहोगे और इसको भी आपका ही कहोगे तो यह क्या हो जाएगा ठीक है अभी आपको बता कि जिसका हमें मोल कोंकान आपको वह आपको सिघ्ट को उपर रखना है ठीकिंडर alkalों के लिए आपने ऊपर लख और जाननी जरूरी है एक्जाम में आपको इससे जुड़ा हुआ नुमेरिकल भी दिया जा सकता है और नुमेरिकल में आपको ऐसा नहीं है कि डिरेक्टर आप इसमें फोर्मूले में मान रखोगे और तुरंत आपको दो मार्क्स दे दिये जाएगे इसके लिए आपको मॉलो का मान निकालना होगा ठीक है एनके मॉलो का मान आपको निकालने के लिए क्या गरना होता है जहां एनने क्या है विले के मॉल है विले के मॉल ऐसे यहां एन भी क्या है विलायक के मॉल है ठीक है और यह भी क्या है और यह भी यह तो दोनों सेम है एनके विलेन के कुल मॉल ए प्लस एन में वी लेंके पूल मॉल ठीक है तो दोस्तों यह आपका एन्ने है एन का मान आप कैसे निकालते हो मात्रा बटे अनुभार मात्रा पॉल अनुभार यह लिए कि आप माश पॉल इसका जो मॉल्किलर वेट है वो भी लिख सकते हो ठीक है मॉल बराबर मात्रा बटे अनुभार यह हो जाएगा इसका फॉर्मूला तो सबसे पहले आप नुमेरिकल को हल करने के लिए मॉलो का मान निकालते हो ठीक है मालो के लिए क्या करते हो मात्रा पुर्ण अणुभार, ठीक है, तरप जाकर यह आपका कॉश्च्छन सोल होता है, ठीक है न, यहिँदि आपको किसी भी नुमेरिकल को स्टेडियों करना होगा, तो आप क्या करोगे, आपको मालो 45 गराम अलकोहल दिया है, ठीक है, 45 गराम अल आपको दोनों अव्यवों का मोलंस याद करना है ठीक है मैं कोस्टन लिख रहा हूँ यह कोस्टन आप स्वियंद करके देखेंगी आपको 45 गराम ठीक है एलकोहल दिया है C2-etil-alcohol C2-H5-OH आपको दिया है ठीक है वीडियन में दोनों अव्यवों का मोल परभाज याद करें मैं आपको कोस्टन के वल समझा रहा हूँ आप इस कोस्टन को स्वियंद करेंगे एक बार मेरे साथ आप कोस्टन को पढ़िए आपको 45 गराम एतिल-alcohol दिया है ठीक है वीडियन में परभाज आपको गयात करना है यादि मोलनस आपको निकालना है ठीक है दोस्तों यदि हमें कोई भी कोस्टन बहुत अथ्खितके से समझ में आ जाता है तो उससे जुड़ाओ कैसा भी कोस्टन हो हम बहुत आसानी से कर सकते हैं इसके लिए हमें किसी भी फॉर्मुले की डे तो ší तो आपकी मात्रा है एथ्लल्कोहल की क्या है मात्रा है घ्रीक है यह क्या हुआ आपका मात्रा घ्रीन में 2डियोका अभी तो यह होगी आप कहाँ से आंकि है कि क써 सब्सक्राइब क्या हुआ आपको सब्सक्राइब यह होगा कि इसमें 30 परसेंट क्या है आपका वाटर है 30 परसेंट जल है ऐसे आपको 25 गराम एथिलेलकोहल दे दिया और एक वीलियन बना दिया गया तो वीलियन में आप समझ सकते हो कि वीलियन में 35 गराम एथिलेलकोहल है ठीक है जब कि दोनों अव्यागों का मोलंस निकालने के लिए क्या करो क्या आप आपको चाहिए जल के मोल दूसरा आपके पास क्या है जल है यह आपको यहां 35 गराम की बज़ाए 35 परसेंट दे दिया जाए तो कोस्ट पहले क्या करना होगा सो में से 35 को माइनस कर देंगे यह आपके पास 45 परसेंट होगा यह किसमे करनेट हो जाएगा गराम में यहनिके आपके पास एथिलेलकोल की मात्रा कितनी होगी 45 गराम और एथिलेलकोल के फोर्मूले से आप इसका अनुभार निकाल लोगे और यहां एतिल-एल्टुहहल और क्या हो जाएगा यहां जलिए कैसे हो जाएगा वहागा जाने की cave that के पंपन क्र송ल्ग होगए आपको स्म माइनस करोगे आपको 5525 आपका बचांथ जल का यहनिके आपकी जो जल की मात्रा होगी वह 55 ग्राम होगी ठीक है जल की मात्रा 55 ग्राम आपकी हो जाएगी चलिए इसको में थोड़ा तरा देता हूं बाकिया आप इसको करके देखेंगे और अपना अंसर कमेंट बोक्स में जरूर भीजेंगे देखें जरा यहां पर C2H5 OS की मात्रा कितनी है 45 ग्राम और आपका जो सेश है सेश क्या हो जाएगा जल दूसरा हो जाएगा जल जल की मात्रा कितनी हो जाएगा आपकी पत्सपन ग्राम यह भी आपको अपने आपी सोचना होगा अपने आपी समझेना होगा जो भी लाया गया विल्य दूसरे व्य जो मात्रा होती है दोस्तों हमें खुदी सोचनी पड़ती है कि वह क्या होगी तभी यह कोश्टन बहुत बढ़्यां क्यािlor और भी थी चम आप रह опять है इसके बाद है मारा सीतोफ़ हवायच का अनुभार कि अब होगो म77 कर थी विलायक क्यों है विलायक क्यों है क् ο कि वैप अइसकी वह हैं पत्चवल्क नाम ज्य्यादा है कि 75g 25 यह जादा हुआ और पच्पन ग्राम किया है आपका जल है ठीक है ऐसे सीठो ह्ट 5Oh की मात्रा कितनी है 45 यह कम है तो क्या है आपका विले है अब दोनों का आपका विले का और विलायक का मॉलन से निकालना है प्रवाज निकालना है तो पहले आप क्या निकर लोगे इसकी मदद से निकर लोगे इसकी मदद से क्या निकर लोगे आप इसकी मदद से निकर लोगे इसमें भी मात्रा पॉन अनुभार आ जाएगा और इसमें भी मात्रा पॉन अनुभार आपका आ जाएगा तो मात्रा पॉ तो इसकी गुणा करते हैं प्लस एक हाइडोजना कितना होता है एक होता है ना और गुणा ये 5 गुणा में आ जाएगा प्लस ओगा कितना होगा 16 और प्लस बन तो बारा दुनी 24 प्लस पांच गम 5 और प्लस 17 दोनों का एड़ कर दिया ना अब आप इसको टोटल कर लेगे कितने हो जाएगे 39 प्लस 17 तो यह हो जाएगा आपका 40 तो आपकी जो एथिललकोल की जो अनुबार है वह आपका 40 आ जाएगा तो मात्र कितनी 45 और अनुबार कितना हो जाएगा सका 40 दोनों का आप दिवाइड करोगे ऐसे ही जल के लिए भी क प्लस कितना हो जाएगा आपका 40 हो जाएगा दोनों का एड़ कर देंगे ठारा प्यासे ही मात्र कितनी 55 और 55 अकों 18 इन दोनों को सोर करने के बाद आप अपने मेन फोर्मुले में ठीक है यह मात दख सकते हो और बहुत आसानी से इसको हल कर सकते हो ठीक है हमें आपके आंसर का वेट रहेगा आप इसको करकर देखिए ठीक है फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो पर तब तक के लिए धन्यवाद